एलो स्टुडेंस इन दीस लेक्चर वी विल लेन्स तू कैल्कूलेट वो सेन्तल मॉमेंट्स होन एत्पे मैं के एक्जयांपल लेए ढेपी सीरी दी तुसी देख साक्डियो तो डीस्क्रीट सीरीज देले अगर ऐसी सेंटल मॉमेंट्स फाइन करने तो सब तो पहले सबीद जो इते mean find करना पहेगा because mean तो असी जो actual observations है सब तो पहले असी calculate की करनी आया mean calculate करांगे फिर दिखांगे अगर mean साथे को एक whole number आजन्द है तो असी फिर actual mean तो तो इते पहले सानू फिर अगर whole number मिल गया तो असी actual mean तो observations find कर लांगे small x तो फिर f दिनल multiply करके तो इते असी central moments find कर लांगे होन एते साथे को सी पहले ते mean find करांगे एते मैं summation f x किता 60 आया over n साथे को हैगा 15 तो इते असाथे को मीन आगया 4 अगर mean 4 है that means whole number है तो आप एते central moments find कर साकते हैं कोई fraction दी साथे को प्रॉब्लम नहीं आएगी तो होना सिया आदे को x minus x mean करके actual observation जए actual mean तो deviations find कर लिया तो आदे को 4 x दे बिचो सारे x observations दे बिचो 4 minus किता minus 2 minus 1 0 1 and 2 आगया होन क्योंकि जब उसी central moments find कर दे हैं ते साथे को जो summation f x over n second moment की हुंदा summation f x square over n that means square भी चाहिदा सानू third moment लई cube भी चाहिदा और fourth moment दे लई x दा 4 power भी चाहिदी तो पहले असी a step कर लांगे अथे x दा square कर लिया अथे cube कर लिया अथे power 4 कर लिया अथे power 4 कर लिया होन f x करना असी अथे x square, f x cube and f x 4 करांगे इस अथे कुल values आ गया इना नू असी ए फॉर्मूले दे विच पूट करके इना तो values moments दे या फाइन कर लांगे उनसी mission f x आया 0, 0 over n, 0 इसी पहला भी देखिया इसी conversion दे विच भी के जदो central moments दे विच देखिया first moment जेडा हमिशा साथे कुल 0 बन जनना है second moment दे लिए submission f x square हैगा 14 over n किनना है 15 फिर 0 over 15 ए ते 0 ही रहेगा 38 over 15 इस आदे कुल 0.93 38.15 इस आदे कुल इस आदे कुल central moments इस तरह आदे एक discrete series दे लिए central moments फाइं कार ले और आदे next example दे विचे raw moments example लाआंगे आदे आदे अगे मैं discrete series example लहिया और यहदे वास्ते जदो में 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 फाइं करके दिखिया submission f x over n करके तो 4.something आ रहे यह अदे मतलब कि जेड़ा इदा mean है गया ओ एक fraction दे वेच आ गया होन fraction देना असी अगर अगगे values central moment से define करांगे तो सारी यह values जेडिया है गया साथे कुल ओ fractions convert हो जानिया तो उनूं difficult हो जंदा cumbersome हो जंदा solve करना इसले यसी की करांगे, assumed mean लेलांगे, suppose आसी 4 रहते mean, assume कर लिया, होना आसी dx find करलांगे, assumed mean तो, deviations from assumed mean, dx, then आसी dx square, dx cube, dx power 4, फिर इना नो frequencies ना, multiply करलांगे, fdx, fdx square, fdx cube, and fdx power 4 होन ए फाइन करंदे लेते देख सकते हो, इते साथ एकोल, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, and 3 हागया, square करला, 9, 4, 1, 0, 1, 4, 9 minus 1, 0, 1, 8, 27 होन आसी इना नो multiply करके, एवालियां, values भी find करलांगे, होन जो raw moments देले साथ एकोल formula है, उना दे भीचिए values नो उसी पुट करके, एदा जो raw moments हागे, वो find करलांगे, so here you can see, आसी चारो central moments find करलांगे, जो first moment हा, वो दी raw moment दी value आ रही है, 0.075, जो के nearly 0 ही है, क्योंके 0.0, ये nearly 0 ही है, इनों सी 0, consider कर सकते हैं, होना सी इना moments नो convert करांगे, into central moments, so here देख सकते हो, तुसी के central moments दे विच आसी raw moments नो convert कर लिया, तो एक convert करके, mu1, mu2, mu3 and mu4 बांगे, so here first moment नो उसी सिद्धा ही 0 लेकि देता है, क्योंकि कोई भी value होए, इने 0 ही रहना है, क्योंकि same value, same चोई minus हो रही है, second दे विच आगया सादे को, 1.804 देखो, जो central moments and raw moments अगर comparison करके देखिये थे, raw moments दे विच second answer सी 1.81 ये थे 1.80 तो लगपग, थर्दा answer जड़ाया, उसादे को लाया 0.894 एथे सी गा 0.487 तो एथे variation है और 4 दे विच दे खिये थे 8.1 एथे 8.0 तो लगपग answer जड़ाया, उसादे सेमा, इस तरह सी ना दा जड़ा conversion या ओ कर सकते हैं, होने दे तो moment about 0 बनाने हों ता ओ भी आसी बना सकते हैं, बिकर सादे को एजूम्ड मीने दे विच 4 सीगा और central moment आ गया तो वी 1 दा formula की सी सादे को a प्लस mu 1, a किनना सीगा 4, प्लस mu 1 जीरो तो वी 1 जब mu 1 जड़ा हो सादे को 4 आ गया, central moment about 0 जड़ा हो की हों दा formula mu 2 प्लस 1st moment about 0 दा स्केर इत्थे हों, इता एदी वैल्यू जड़ा 0 या 2nd जड़ा mu 2 हो दी वैल्यू सादी को लागी 1.804 फर्स्ट मोमेंट about 0 एदा स्केर करना मतलब 4 दा स्केर करना, एह answer आगया 17.804 फर्ड फर्ड फर्मूला है mu 3 प्लस 3, new 1, new 2, minus 2, new 1, raise to power 4 इते values पूट करती हैं, 3rd central moment हैगा 0.895 फ्लस 3, 1st new किना हैगा 4, 2nd किना है 17.804, minus 2, into 1st moment about 0 raise to power 4, एह हैगा 4, 4 raise to power 4, एह नों solve करके सादे को ल वैल्यू आगी, minus 297.457 एसे तरह आसी 4th moment about 0 जड़ाओ, कर लांगे तो इस फॉर्मूले दे विच वैल्यूस पूट करके अंसर आगया 3826.142 एस अदे को लागया moment about 0 जड़े के असी central moments सो कनवर्ट किते, सो इस एक्सेंपल जड़े के पहले raw moments नो सी find किता, then raw moments नो कनवर्ट किता, into central moments, now using central moments and assumed mean, we also find the moment about 0, so a जड़े 4, 17.804, minus 297.457 and 3826.142, so एड़े विच असी तिन्नो तरा moments नेड़े हा, वो फाइन कारने सिक ले, now in the next lecture we will learn about the second part of this chapter that is courtesis.